तो हेलो डिज़ाइनर्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Shutterstock की। आ, कुछ दो चार दिन पहले मेरे वीडियो पे कमेंट आया था कि सर आप लोगों को उल्लू बनाते हो, आप जेपीजी में फ़ाइल सिलेक्ट करते हो, और मैं आपको एक कमेंट दिखाना चाहूँगा, ठीक है। आप पढ़ सकते हो स्क्रीन पे क्या लिखा है कि फ़ाइल जेपीजी में रहती है फिर भी हम इसको इलस्ट्रेटर क्यों सिलेक्ट करते हैं, ऐसा इन्होंने कहा है। और जो अप्रूव फाइल हुई है वो मैंने बताया नहीं उनको, ये कह रहे हैं, ठीक है। तो सेकंड चीज़ के लिए मैं एग्री करता हूँ कि जो भी फाइल अप्रूव हुई थी मेरी, उसके बाद मुझे एक वीडियो बनाना चाहिए था जो मैं एक्चुअली टाइम की कमी के कारण नहीं बना पाया। आ, तो कोई दिक्कत नहीं, आज के इस वीडियो में हम सारी चीज़ें क्लियर करेंगे। आपको मैं एक फ़ाइल बना के, है ना, क्रिएट करके दिखाऊंगा, साथ ही साथ उसको अपलोड करके भी दिखाऊंगा Shutterstock के ऊपर लाइव। और जो मैंने रिसेंटली फाइल्स कुछ अपलोड की थी उसके बारे में क्या हुआ वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएगी I think इस वीडियो में, आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा। उसके बावजूद भी आपको कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हो। और दूसरी जो चीज़ है, क्यों लोगों को उल्लू बनाने का काम करते हो, आपको उल्लू बना के मुझे क्या फ़ायदा, ठीक है। किसी को उल्लू बना के, किसी को बेवकूफ़ बना के मुझे कोई फ़ायदा है नहीं। आ, मैं अपनी फील्ड में अच्छा कर रहा हूँ, इतना ही मेरे लिए इनफ है। तो हम चलते हैं आगे, है ना। इस टॉपिक को हम इधर ही स्टॉप कर देते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। हम आते हैं Shutterstock के अकाउंट के ऊपर। ये मेरा Shutterstock का नया अकाउंट था, आ, जो मतलब मेरे कज़िन के नाम पे, पंकज के नाम पे। और यहाँ पे मैंने रिसेंटली कुछ अपलोड भी किया है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसके ऊपर हमको एक फ़ाइल अपलोड करके देखनी है, है ना। तो मैं आ, सिंपल सी एक फ़ाइल अभी क्रिएट करूँगा, इंटरनेट से चीज़ें लेके ही क्रिएट करूँगा। मैंने एक डिज़ाइन सेट करने का, एक सीमलेस पैटर्न बनाने का एक एक्शन बनाया हुआ है। आ, उस एक्शन के बारे में हम बात करेंगे आ, जब पर्टिकुलर टाइम होगा उस चीज़ का, है ना। तो अभी हम सिर्फ एक डिज़ाइन क्रिएट करेंगे एक्शन की मदद से, तुरंत हो जाएगा। आ, उसके बाद हम उसको अपलोड करके देखेंगे। अपलोड करते वक्त ही सारी चीज़ों का मैं आपको आ, मतलब समझाता भी रहूँगा, सारी चीज़ें एक्सप्लेन भी करता रहूँगा कि क्या है, क्यों है, कैसे है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ से कोई भी एक फ्लावर सिलेक्ट कर लेते हैं। फ़िलहाल मैं चलो इस फ्लावर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। एक सिंपल सा फ्लावर है, सिंपल सी हम डिज़ाइन बनाने वाले हैं, इंटरनेट से चीज़ें लेके ही करेंगे और देखेंगे कि अप्रूव होता है कि नहीं होता है। तो इसको मैं सेव कर रहा हूँ। इस फ्लावर को मैंने Photoshop के अंदर यहाँ ओपन कर लिया है। अभी हमको करना क्या है, हमको मतलब मैं इसको एक्शन की मदद से करने वाला हूँ। आप इसको मैन्युअली इसका ऑल ओवर बना सकते हो, इसको सीमलेस पैटर्न में आपको मैन्युअली ये करना है। बट जैसा कि मैंने कहा कि मैं इसको एक्शन की मदद से करूँगा, तो मैं सिंपली इसकी साइज़ पहले चेंज करूँगा। टेन इंच बाय टेन इंच मैंने कर दी। रिजोल्यूशन करूँगा इसका मैं थ्री हंड्रेड इसको ओके हमको करना है। ओके करने के बाद में देख सकते हो कि आप ये फ्लावर थोड़ा बड़ा दिख रहा है, ये इसकी एक्चुअल साइज़ है, Print साइज़ है, है ना। हम व्यू में जाके इसकी एक्चुअल साइज़ पता कर सकते हैं। तो अगर आप वीडियो को पहले से मतलब मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हो तो लगभग हर एक चीज़ के बारे में वीडियो मैंने अपलोड करके रखा हुआ है और कोई भी आपका मतलब सवाल है तो उसका जवाब लगभग है ना मेरे चैनल के ऊपर मिल ही जाएगा। 90 से ज़्यादा वीडियोज़ हो चुके हैं और ऐसा कुछ है नहीं मतलब जिसका जवाब आपको वहाँ पे नहीं मिले। उसके बावजूद भी कुछ आपको नहीं मिलता है जवाब तो आप कमेंट में लिख सकते हो। और बेसिक से लेके एडवांस तक सारी Designing यहाँ पे भी Photoshop में मैंने अवेलेबल करके रखी हुई है। तो ये मैंने फ्लावर को सिलेक्ट किया है अभी। सिलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, जस्ट इसको सिलेक्ट इन्वर्स करेंगे और जो वाइट बैकग्राउंड है उसको हम निकाल देंगे, है ना। मैंने डिलीट कर दिया है वाइट बैकग्राउंड। कंट्रोल टी से मैं फ्लावर को थोड़ा छोटा करूँगा, मीडियम साइज़ का रखेंगे हम फ्लावर। अभी आप देख सकते हो बहुत ही रॉ इमेज है, जैसी मैंने इंटरनेट से ली थी वही एज इट इज़ मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसके अंदर कुछ चेंज मैंने किया नहीं है, ठीक है। इसके अंदर मैंने एक एक्शन बनाया था, उस एक्शन को हम प्ले करेंगे। तो उस एक्शन विंडो में जाते हैं हम, एक्शन में एक्शन ओपन करेंगे। यहाँ पे सीमलेस पैटर्न नाम का जो एक्शन है वो बनाया था मैंने, जिसकी शॉर्टकट की मैंने दी थी F2। अभी मैं सिंपली मेरे कीबोर्ड पे से सिर्फ F2 वाला बटन प्रेस करने वाला हूँ और ये मैंने बटन प्रेस कर दिया और यहाँ पे एक्शन प्ले होने लग गई है। तो आप देख सकते हो क्या होने वाला है। अभी थोड़ी देर में, कुछ ही मतलब टाइम में यहाँ पे एक डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगी जो एक्चुअल में सीमलेस होगी, जिसका रिपीट आपस में होगा, है ना, कहीं पे भी कोई कटवट नहीं रहेंगे और वो डिज़ाइन हमारे पास बन के रेडी हो जाएगी। एक ही ऑब्जेक्ट मैं यूज़ करूँगा डिज़ाइन के अंदर। बहुत ही सिंपल है, आप खुद मैन्युअली भी बना सकते हो, लेकिन मैं ऐसी छोटी मोटी चीज़ों के लिए एक्शन यूज़ करता हूँ तो मैं एक्शन से बना रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ ही टाइम में डिज़ाइन बन के अभी रेडी हो जाएगी। तो आप देख सकते हो ये स्क्रीन के ऊपर बहुत ही खूबसूरत सा एक सीमलेस पैटर्न बन के रेडी हो गया है। आ, ये मैंने अभी कुछ कीबोर्ड्स की कोई बटन, कोई की नहीं प्रेस की थी, अपने आप से हो गया है। आ, तो फिर ये ये जो Allower अभी बना है, ये जो डिज़ाइन हमारी सीमलेस पैटर्न बनी है, सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे एक बार कि ये सही में सीमलेस है कि नहीं, है ना। बैकग्राउंड के अंदर मैं वाइट कलर ही रखूँगा फ़िलहाल, सॉरी बैकग्राउंड के अंदर मैं ब्लैक कलर ही रखूँगा, वहाँ पे मैं कुछ चेंज नहीं करूँगा। छोटे मोटे जो करेक्शन है वो मैं डिज़ाइन के अंदर कर देता हूँ। जैसे ये मैंने सिलेक्ट किया फ्लावर, इसके अंदर का जो ग्रीन है इसको हम ग्रीन को हम थोड़ा मेजेंटा के अंदर मिक्स करेंगे हल्का सा, और फिर इसको हम सिलेक्ट करेंगे और इसके अंदर जो मेजेंटा कलर है उसमें हम मेजेंटा कलर थोड़ा कम करके थोड़ा येलोपन डालेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, मतलब जो और दिखने वाले कलर है वो हमारे डिज़ाइन में नहीं रहेंगे।
तो ये बन के रेडी है। अभी हमको सिंपली क्या करना है, इसको मैं कर देता हूँ मर्ज, क्योंकि हमको इसको अपलोड करना है Shutterstock के ऊपर, ठीक है। तो Shutterstock के ऊपर लेयर वाली फाइल नहीं लेता है वो, टीफ वाली फाइल ले सकता है, लेता है मतलब टीफ वाली फाइल भी अप्रूव हो जाती है, बट हम टीफ में नहीं करेंगे, हम करेंगे जेपीजी में अपलोड। तो जेपीजी में करने के लिए हमको उसके लेयर मर्ज करने पड़े। फिर मैं क्या करूँगा, इसको इसको फ़िल्टर में जाऊँगा। फ़िल्टर में जाने के बाद हम इसको करेंगे ब्लर, हल्का सा हमको ब्लर देना है इसको, है ना। तो एक या दो पिक्सल का हम, है ना, डेढ़ पिक्सल का कुछ ब्लर दे देते हैं। I think इतना ब्लर इनफ होगा ताकि हमारी जो डिज़ाइन है वो एकदम एजेस उसकी स्मूथ बने, ठीक है। तो ये दो चीज़ें खाली मैंने अप्लाई की है, एक तो हमारे डिज़ाइन के थोड़े कलर हमने सेटल किए और एक उसके अंदर थोड़ा सा ब्लर दे दिया। अब इस फाइल को हम सेव कर देते हैं। जैसे इसको मैं सेव दूसरे नाम से करूँगा मैं, ठीक है, कोई भी आप नाम दे सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक फ़ोल्डर बना देता हूँ डेस्कटॉप के ऊपर ही। डेस्कटॉप के ऊपर जाएंगे हम, यहाँ पे एक फ़ोल्डर बना देता हूँ मैं, है ना, इसका नाम रखते हैं कुछ भी समझ लो जेपीजी ये रखते हैं। इसके अंदर हम इसको सेव कर देते हैं 001 नाम से। फाइल का जो फॉर्मेट है वो हम जेपीजी रखेंगे। इसको मैंने सेव कर दिया, ओके। तो ये सिंपल सी प्रोसेस थी, हमने एक डिज़ाइन बनाई है जिसका नाम हमने कुछ भी रख के डेस्कटॉप के ऊपर सेव कर दिया, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम जाएंगे Shutterstock के अंदर। Shutterstock के अंदर जाने के बाद में, है ना, कंट्रीब्यूटर जो हमारा अकाउंट है वहाँ पे हम आ गए हैं। यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है अपलोड कंटेंट के ऊपर, ठीक है। Shutterstock के अंदर अकाउंट कैसे बनाना है इसके लिए ढेर सारे वीडियोस इंटरनेट पे अवेलेबल है, आप उनको देख सकते हो। आ, नहीं भी अवेलेबल हो तो आप बताना मुझे, तो अकाउंट का भी एक वीडियो बना देंगे। थोड़ा बहुत ही सिंपल चीज़ है, इसके लिए मैं इसके उस रिलेटेड वीडियो नहीं बना रहा हूँ, बाकी आप, है ना, आप कर सकते हो वीडियोस देख के। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे सिलेक्ट मल्टीपल फाइल्स, या फिर आप उसको ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो, है ना, उठा के आप जैसे वहाँ पे क्लिक कर दोगे तो वो हो जाएगा। तो इस फाइल को मैं ओपन कर रहा हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहली बात, जब हम डिज़ाइन अप, अपलोड करते हैं तो उसको मतलब क्या रहना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे लिखा हुआ क्या है कि images must be dot E P S और डॉट जे पी जी फॉर्मेट, है ना। और मतलब ये दो ही तरीके इमेजेस को सपोर्ट करता है, या तो आपकी इमेज होनी चाहिए ई पी एस या तो होनी चाहिए जे पी जी। एक्चुअली मैंने एक बार टिफ फाइल भी अपलोड करके देखी थी, वो भी हो गई थी, लेकिन यहाँ पे पता नहीं मेंशन नहीं है। तो इस तरह से हम दो ही फॉर्मेट में मतलब अपलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए हम ई पी जी, ई पी एस और जे पी जी ये दो ही फॉर्मेट का यूज़ करेंगे। ई पी एस क्या है? ई पी एस होता है इलस्ट्रेटर का फॉर्मेट, मतलब जो वेक्टर्स रहते हैं आपके, वेक्टर्स फाइल जो रहती है वो आप ई पी एस फॉर्मेट में यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, बट हमारी फाइल वेक्टर नहीं है तो हम इसको जे पी जी फॉर्मेट में अपलोड कर रहे हैं, ठीक है।
अभी हम आगे बढ़ते हैं, हम इसको करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे दूसरा ऑप्शन क्या आता है, टू सबमिट, है ना। टू सबमिट के अंदर हमारी फाइल आ चुकी है। यहाँ पे आपकी सौ फाइल एक बार में आप अपलोड कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है, या फिर एक सिलेक्ट ऑल करके यहाँ पे आएगा, ठीक है। जैसे मैं इसको बंद करूँ तो एक मल्टी सिलेक्ट का ऑप्शन आता है, तो आप इसको क्लिक कर सकते हो। तो ये सारी की सारी फाइल्स आपकी सिलेक्ट हो जाएगी। आपको ध्यान क्या रखना है कि जो फाइल इधर हमको स्क्रीन में दिखती है लगभग फोर्टी के अराउंड होगी, तो वही खाली सिलेक्ट हो जाती है, बाकी की साठ जो फाइल है वो नहीं नहीं सिलेक्ट हो पाती। तो हमको क्या करना है, बहुत सारी फाइल्स रहेगी तो यहाँ पे एक स्क्रॉल डाउन का बटन आएगा, उसको नीचे करके आपको आखिर तक उसको लेके जाना है, सारी फाइल इधर विजिबल हो, नीचे वाली फाइल विजिबल हो, ऐसा आपको करना है। उसके बाद में आपको सिलेक्ट ऑल के ऊपर क्लिक कर देना है, मतलब जो मल्टी सिलेक्ट था उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो क्या होगा, सारी फाइल्स आपकी सिलेक्ट हो जाएगी। इन अभी इस केस में हमारी एक ही फाइल है, तो यहाँ पे एक फाइल हमारी सिलेक्ट हो चुकी है। सिलेक्ट होने के बाद अभी आते हैं मेन टॉपिक पे, जो कमेंट में उन्होंने कहा था कि सर था जेपीजी आपने सिलेक्ट किया इलस्ट्रेशन, तो यहाँ पे क्या है ना कि दो ही ऑप्शन दिए हुए Shutterstock की तरफ से, फ़ोटो एंड इलस्ट्रेशन, है ना। तो इसका क्या मतलब है, यहाँ पे Shutterstock ने हमको तीसरा जेपीजी का ऑप्शन ही नहीं दिया, तो मेरे को तो दो में से एक चूज चूज़ करना है ना, या तो मैं फ़ोटो सिलेक्ट कर सकता हूँ या तो इलस्ट्रेशन सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो हमने फ़ोटो क्यों नहीं सिलेक्ट किया, इलस्ट्रेशन क्यों सिलेक्ट किया? इसका जवाब ये है कि हर एक चीज़ मतलब आपको मैं क्लियरली और अच्छे मतलब अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, हो मतलब हो सकता है आप समझ पा रहे हो मेरी सारी बातों को। तो यहाँ पे देखो दो चीज़ें हैं, कोई भी इमेज है ना दो ही टाइप की होती है, दो ही कैटेगरीज की होती है। कौन सी, एक रहता है फ़ोटो और एक रहता है इलस्ट्रेशन। अगर हम फ़ोटो की बात करें तो फ़ोटो का मतलब क्या होता है, कोई भी जो रियल व्यू है जिसके अंदर कोई भी किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं की गई हो। आप कैमरे से कोई फ़ोटो लेते हो वो एक रियल व्यू इमेज है, है ना, जो कैमरे ने देखा वही कैप्चर किया, तो ये हो गया फ़ोटो। उस इमेज को हम फ़ोटो वाली कैटेगरी में डालते हैं। इलस्ट्रेशन का मतलब क्या होता है, इलस्ट्रेशन का मतलब होता है कि ऐसी चीज़ जो हमने मॉडिफाई करके बनाई है या फिर कोई चीज़ उसके अंदर ऐड करके उल्टा सीधा करके हमने बनाया है। इलस्ट्रेशन का अगर आप मतलब ढूंढोगे गूगल के अंदर तो उसका मतलब होता है कि चित्रण करना, कोई भी चीज़ को मतलब हम अगर आ, मतलब 10-12 चीज़ लेके हम एक चीज़ बना रहे हैं तो वो हो गया हमारा इलस्ट्रेशन। मतलब ऐसी चीज़ बनाना जिसको हम अलग-अलग तरीके से मतलब अलग-अलग टाइप की चीज़ें लेके बना रहे हैं और वो एक पिक्चर बन जा रही है, तो उसको हम इलस्ट्रेशन बोलते हैं। तो जेपीजी क्या है, जेपीजी बेसिकली एक फाइल फॉर्मेट है, जैसा ईपीएस होता है इलस्ट्रेटर के लिए, सीडीआर होता है कोरल ड्रॉ के लिए, पीएसडी होता है Photoshop के लिए, जेपीजी होता है मतलब मोबाइल में भी व्यू कर सकते हैं हम जेपीजी फाइल्स को। मतलब सबसे ज़्यादा जो चलने वाला फॉर्मेट है वो जेपीजी है। इसलिए यहाँ पे क्या होता है ना कि इलस्ट्रेटर ने भी हमको, सॉरी Shutterstock ने भी हमको वही दो ऑप्शन ही दे के रखे हैं, या तो आप फ़ोटो सिलेक्ट करो या तो इलस्ट्रेशन सिलेक्ट करो। तो हमारी कोई रियल इमेज तो है नहीं, मैंने इसको कैमरे से तो कैप्चर नहीं किया था, इसके लिए हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा इलस्ट्रेशन।
लेकिन फॉर्मेट क्या है फाइल का, फॉर्मेट रहेगा जेपीजी। क्यों रहेगा? क्योंकि शटर, Shutterstock खुद मतलब अपने को बोलता है कि आप या तो ईपीएस में अप्रूव, अपलोड करो, ईपीएस फॉर्मेट में करो या जेपीजी फॉर्मेट में करो। तो इसलिए हमने यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट की फ़ाइल ली है, जो कि है हमारा इलस्ट्रेशन। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। अभी यहाँ पे दो ऑप्शन और आते हैं ना, यूसेज। यूसेज में आते हैं कमर्शियल और एडिटोरियल। अभी इसका क्या मतलब है, ठीक है। कमर्शियल का मतलब है कि जो भी फाइल आपने अपलोड की है तो उस फाइल को हम एज it is मतलब कस्टमर को दे सकते हैं। मीन्स इसको कोई भी डाउनलोड करके इसको Print कर सकता है, इसमें उसको कुछ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो एज it is इसको पास कर सकता है, एज it is इसको अप्रूव कर सकता है और उसको डाउनलोड करके सीधा सीधे सीधे तौर पे वो यूज़ कर सकता है। तो इसका मतलब क्या है कि ये चीज़ हो गई कमर्शियल, जिसको कुछ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, एक फाइनल आउटपुट ही है, इस तरह की ये फाइल है, ठीक है। एडिटोरियल का मतलब क्या होता है? एडिटोरियल का मतलब होता है कि अगर मैं ये पूरी फाइल नहीं बना के देते हुए सिर्फ एक फ्लावर की इमेज अपलोड कर देता मैं, है ना, कोई एक सिंगल मोटिफ है या फ्लावर है उसके अंदर, वही खाली एक इमेज है और उसको मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, तो वो क्या है, वो एक एडिटोरियल इमेज हो गई कि उस इमेज को फिर कोई दूसरा एज it is तो यूज़ कर ही सकता है, बट उस चीज़ को लेके कुछ और भी वो क्रिएट कर सकता है, है ना। उस उस फ्लावर को लेके वो कुछ डिज़ाइन बना सकता है, हो सकता है वो Kurti की डिज़ाइन हो, हो सकता है साड़ी की डिज़ाइन हो, या फिर इस तरह का सीमलेस पैटर्न हो, तो वो एक मतलब उसको एडिट करके उसको और कुछ वो बना सकता है उस फाइल का। तो उस कैटेगरी की अगर फाइल होगी तो हम इसको करेंगे एडिटोरियल, है ना। तो हमको एडिटोरियल इसमें नहीं करना है क्योंकि हमने एक बनी बनाई फाइल यहाँ पे अपलोड की है, तो हम इसको सिंपली सिलेक्ट करेंगे कमर्शियल। बाद में हमको आना है डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पे बहुत सारे लोग अभी कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पे हमको क्या लिखना है, है ना। तो Shutterstock ने क्या है ना, हर एक चीज़ का एक सिंपल सॉल्यूशन आपको बता दिया है। आपको Shutterstock की मेन वेबसाइट खोलनी है, आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि हम हमारी फाइल जो है वो किस कैटेगरी की है, मतलब हम क्या अपलोड करना चाहते हैं। तो मेरा क्या है, फ्लोरल सीमलेस पैटर्न है, तो मैं इसको डालूंगा फ्लोरल सीमलेस पैटर्न। तो जैसे मैं यहाँ पे Shutterstock की मेन वेबसाइट पे जाके ये चीज़ डालूंगा तो यहाँ पे जो भी फ्लावर से बने हुए Allower है, है ना, जो मतलब सीमलेस पैटर्न है वो सारे आ जाएंगे। आपको इसमें से आपका आपकी इमेज जिससे मिलती जुलती हो थोड़ी बहुत, वो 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 आपको इमेज सिलेक्ट करनी है। जैसे कि ये इमेज है तो इससे थोड़ी इमेज मेरी मिलती जुलती है, डार्क कलर से, फ्लावर से अंदर। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसका जो नाम है, है ना, ये हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ तक। वेक्टर आपको नहीं सिलेक्ट करना क्योंकि आपकी इमेज ईपीएस फॉर्मेट की नहीं है, वेक्टर नहीं है, ठीक है। तो इसका आप नाम सिलेक्ट कर सकते हो या फिर कोई दूसरी इमेज हो जो आपको अच्छी लगे उसका भी आप नाम सिलेक्ट कर सकते हो।
ठीक है। तो ये वाटर कलर हम ले सकते हैं, नहीं लिया तो भी चलेगा, हम खाली इतना ले लेते हैं, ठीक है। रोजेस भी नहीं है हमारी फाइल में, तो हम ये वाला भी नहीं लेंगे। तो हम क्या करेंगे, कोई दूसरा एक ऑल ओवर देखेंगे जिसके अंदर आ, जैसे कि ये वाला है। आप चाहो तो खुद भी डिस्क्राइब कर सकते हो, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं। इतना कॉपी करने के बाद में थोड़ा लंबा जो नाम है वो आपको चूज़ करना है, जिसके अंदर बहुत सारे मतलब वर्ड्स आते हो, थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन किया गया हो हमारी फाइल को। अगर आपकी सारी फाइल एक ही कैटेगरी है तो आप सारी फाइल को सेम ही मतलब नाम आ जाएगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर हम आते हैं इधर सबमिट कंटेंट के ऊपर, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम ये चीज़ डाल देंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है ना, आपको एज इट इज़ नहीं लेना है, कुछ तो भी आपको चेंज करना पड़ेगा। जैसे water colour, flower pattern, seamless digital design, textile, all over, abstract design with background, है ना, इतना सब लिखा हुआ है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपली विथ बैकग्राउंड ये मैं हटा देता हूँ और इसके आगे मैं लिख देता हूँ for D I G I T A L digital printing, ठीक है, इतना मैंने लिखा है। तो बाकी की सारी चीज़ें हम जैसे कि वैसे रहने देते हैं, सिर्फ इतना हमने एक्स्ट्रा ऐड कर दिया तो ये थोड़ा यूनिक बन गया है ना। फिर हम आते हैं नीचे कैटेगरी के अंदर, बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं सारी बाकी की। इसको हम सिलेक्ट करेंगे एब्स्ट्रैक्ट, आप कुछ और सिलेक्ट कर सकते हो अगर उस कैटेगरी में आपकी डिज़ाइन बैठती है तो, बट मैं एब्स्ट्रैक्ट सिलेक्ट करता हूँ हमेशा। कैटेगरी टू ऑप्शनल रहती है, इसके अंदर मैं आर्ट सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो चीज़ है कि आ, क्या लिखा है इधर, नोट्स फॉर रिव्यूअर। अगर हमको हमको कुछ नोट्स देने हैं तो हम नोट्स यहाँ पे आ, लिख सकते हैं, लेकिन ये इधर हमको कुछ करना ही नहीं है। मैच्योर कंटेंट है नहीं हमारा, है ना, कोई भी न्यूडिटी या वल्गरनेस ऐसी कुछ है नहीं हमारी इमेज में। तो हम इसको क्या करेंगे, ये ऑप्शन को हम ऑफ ही रखेंगे। कोई अंदर आ, किसी का फ़ोटो भी नहीं है, कोई प्रॉपर्टी का या किसी मॉडल का भी नहीं है, तो यहाँ पे भी हमको कुछ करना नहीं है, हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट में जो है कीवर्ड्स, ठीक है। तो इस इमेज को देख के Shutterstock कुछ हमको सजेशंस दे रहा है कीवर्ड्स के, वो हम ऐड कर सकते हैं। तो सारे कीवर्ड्स आपको ऐड कर देने हैं। आपको एक वेक्टर नाम का जो कीवर्ड होगा वो हमको ऐड नहीं करना खाली, ठीक है, क्योंकि हमारी फाइल जो है वो रास्टर है। वेक्टर और रास्टर क्या होता है उसके बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए हो तो नीचे कमेंट में आप लिख देना, आ, मैं ट्राई करूँगा उसको बनाने के लिए, ठीक है। तो मैं जितने सारे मतलब रिकमेंडेड है वो तो मैं ऐड कर ही रहा हूँ इसके अंदर। मैक्सिमम कीवर्ड्स डालने का मतलब क्या है कि आपको मैक्सिमम विजिबिलिटी मिलेगी आपकी डिज़ाइन के लिए, ज़्यादा सर्च में दिखेगी। तो यहाँ पे 25 कीवर्ड्स आ चुके हैं। अगर हमको मोर करने हैं तो हम फाइंड मोर कीवर्ड्स के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे हम जो हमने नाम कॉपी किया था वही इधर पेस्ट करना है हमको और एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करोगे तो इस कैटेगरी की बहुत सारी डिज़ाइंस आ जाएगी। कोई भी तीन आपको सिलेक्ट करनी है।
ये मैंने कोई भी तीन डिज़ाइन यहाँ पे सिलेक्ट की है जो मिलती जुलती है मेरी डिज़ाइन से, और यहाँ पे बहुत सारे मतलब और कीवर्ड्स आ चुके हैं। तो हमको क्या करना है, मोस्ट रिलेवेंट जो है वो ऐड ऑल कर देने हैं। तो ये 35 हो गए। इसके अंदर से भी कोई आपको लगता है ऐसा कि कीवर्ड्स हमको चलने जैसे है तो हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक होप मतलब होप करता हूँ कि सारी चीज़ें आपको यहाँ तक समझ में आ गई होगी। आ, हम इसको सारी चीज़ कीवर्ड ऐड कर देंगे, है ना। 43 हो चुके हैं, हम और ऐड करेंगे। आपको फिर क्या करना है नेक्स्ट चीज़, मान लो ये कर दिया मैंने पूरे के पूरे 50 ऐड कर दिए, ठीक है। तो बहुत अच्छा कीवर्ड काउंट है, पूरे 50 मैंने ऐड कर दिए। आपको सिंपली क्या करना है, इन कीवर्ड्स को कॉपी कर देना है और कॉपी करने के बाद में एक फाइल लेनी है आपको, Textile. यहाँ से राइट क्लिक करके Textile के अंदर आपको इन सारे कीवर्ड्स को पेस्ट करके रख देना है अपने पास, ताकि हर बार आपको ये चीज़ भी नहीं करनी पड़े, है ना। तो ये जितने सारे कीवर्ड्स हैं मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने पेस्ट कर दिए हैं। इस तरह से मैं इसको सेट करके रख देता हूँ ताकि आगे कोई भी मैं अगर डिज़ाइन अपलोड करूँ तो मुझे बार बार मतलब वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं पड़े, वो दो तीन इमेज ऐसा सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़े, ठीक है। सारे कीवर्ड इधर आ चुके हैं। मैं सिंपली यहाँ से नेक्स्ट टाइम सारे कीवर्ड सिलेक्ट करूँगा, इनको कॉपी करूँगा और जो भी मैं नेक्स्ट लॉट अपलोड करूँगा डिज़ाइन का, हंड्रेड डिज़ाइंस का, उसके अंदर मैं इन कीवर्ड्स को यूज़ करूँगा, ठीक है। तो अभी इतना हो गया है। आ, उसके बाद में आपकी सारी प्रोसेस लगभग पूरी हो गई है। सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद में आ, आपकी जो फाइल, तो ये रिसेंटली जो मैंने यहाँ पे 125 अपलोड्स की थी वो रिव्यू हो चुकी है और मैं इस बार आपको प्रूफ दिखाऊंगा कि मैंने क्या अपलोड किया था और क्या रिव्यू हुआ है, उसमें से क्या पास हुआ है, क्या रिजेक्ट हुआ है, क्यों हुआ है, ठीक है। तो जाते हैं Photoshop के अंदर। सबसे पहले Photoshop के अंदर, सॉरी Photoshop के अंदर नहीं जाते हैं, मैं आपको सबसे पहले वो क्लिप दिखाना चाहता हूँ जो मैंने फाइल अपलोड की थी और वो पेंडिंग के अंदर थी, है ना। इस सेक्शन के अंदर हमारी फाइल शो कर रही थी पेंडिंग के अंदर। अभी यहाँ पे ये सिंगल फाइल बता रही है, तो उसका एक वीडियो क्लिप मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड करके रखा था, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो ये वीडियो क्लिप मैं प्ले कर रहा हूँ, आप देख सकते हो कौन सी तारीख का है। ये है दो हज़ार बाईस दस छः, है ना, छः तारीख का है और आज की नौ तारीख है, जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो। तो यहाँ पे जो मैंने फाइल अपलोड की थी, है ना, पेंडिंग सेक्शन के अंदर 125 फाइल्स बता रहा है। यहाँ पे वीडियो को मैं प्ले कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं स्क्रॉल डाउन करके भी आपको दिखाऊंगा। आप देख सकते हो ये जो सारी फाइल्स आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये मैंने सब एक्शन की मदद से बनाए थे ऑल ओवर सीमलेस पैटर्न जो है वो। और ये भी मैंने जो साड़ी की डिज़ाइन आप देख रहे हो ये भी एक्शन की मदद से बनाई थी। तो एक्शन की मदद से डिज़ाइन कैसे बनाते हैं वो सीखने के लिए आ, मैं जानता हूँ कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, जो देखने वाले लोग हैं, वो अभी मतलब हाल ही में Textile Designing सीखने लगे हैं या फिर आ, मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं है। इसके लिए ये सारी चीज़ें आपके सर के ऊपर से जा सकती है। तो मैं इसके लिए उनको अभी नहीं बता रहा हूँ कि एक्शन की मदद से हम पूरा का पूरा डिज़ाइन कैसे सेट कर सकते हैं। तो ये जो सारी फाइल्स थी ये मैंने अपलोड की थी और आप देख सकते हो यहाँ पे कि वो पेंडिंग में बता रही थी, ठीक है। अभी ये चीज़ आपको पता चल गई कि जो भी चीज़ें मैंने अपलोड की थी यहाँ अभी पेंडिंग में थी। कौन सी तारीख को ये थी? छः तारीख को, है ना। तो छः तारीख को ये सारी चीज़ें मतलब पेंडिंग में थी। अब हम आते हैं आज की डेट में, क्योंकि वो 21 दिन तक के यहाँ पे हमारा कंटेंट रहता है जो भी हम अपलोड करते हैं। तो यहाँ पे पेंडिंग में भी एक ही है। तो रिव्यू के अंदर आते हैं, इसमें देखते हैं कितनी डिज़ाइन पास हुई है कितनी नहीं हुई है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पहली फाइल अप्रूव हो चुकी है, दूसरी फाइल नहीं हुई है। इसके अंदर क्या रीज़न बताया, rasterization quality and not a vector. मेरे से गलती से इसके अंदर है ना वेक्टर लिखा गया था कीवर्ड, इसलिए यहाँ पे ये फाइल अप्रूव नहीं हो पाई है। दूसरा क्या बता रहा है यहाँ पे, रास्टराइजेशन क्वालिटी। इसका मतलब क्या है कि हमारी फाइल में कहीं ना कुछ ऐसा ब्लरीनेस या फिर कुछ ना कुछ टेक्सचर ऐसा छूट गया है जिसकी वजह से ये अप्रूव अप्रूव नहीं हुई। तो मैं ये शुरुआत की जो पंद्रह फाइल्स थी इनके बारे में आपको बताऊंगा। बाकी की जो साड़ी के डिज़ाइन मैंने अपलोड की थी उसमें से भी बहुत सारी अप्रूव हो चुकी है, बहुत सारी कुछ कुछ नहीं भी हुई है। तो मेन रीज़न मतलब वही बता रहा है कि एक तो रास्टराइजेशन क्वालिटी है और दूसरा है नॉट अ वेक्टर. ये अप्रूव हो चुकी है, ये अप्रूव हो चुकी है और ये सारी डिज़ाइन एक्शन की मदद से ही बनी हुई है। यहाँ पे भी रास्टराइजेशन क्वालिटी बता रहा है, यहाँ पे ये अप्रूव हो चुकी है, ये अप्रूव हो चुकी है, ये। तो अगर हम काउंट करें तो यहाँ से अगर मैं काउंट करूँ, ये मैंने पंद्रह डिज़ाइंस बनाई थी, फिफ्टीन, यहाँ Allower के बारे में बात करेंगे खाली, इसमें से भी बहुत सारी अप्रूव हो चुकी है, कोई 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 नहीं भी हुई है, तो इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, नहीं तो वीडियो और लंबा हो जाएगा। तो हम गिन लेते हैं <clears throat> सिंपली यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः और सात, आठ और नौ, है ना। पंद्रह में से हमारी नौ डिज़ाइंस अप्रूव हुई है। ऑलमोस्ट मतलब हमारा सिक्सटी सेवेंटी का रेशो है। तो यहाँ पे इतनी सारी डिज़ाइंस मेरी अप्रूव हो, अप्रूव हो चुकी है। बहुत सारे लोगों की इतनी नहीं भी होती होगी, हो सकता है सौ में से आपकी दस पंद्रह ही अप्रूव होती होगी। तो उसके पीछे रीज़न यही सब रहते हैं। आपको भले ही आप इंटरनेट से लेके चीज़ें बनाओ, लेकिन उसको इस तरह से कुछ मॉडिफाई करो कि वो अलग लगे, यूनिक लगे, और इस तरह से आप अपलोड करोगे, उसको एक बार ब्लर ज़रूर करना है, एक ट्रिक है। तो ये ये चीज़ आप इस तरह से अपलोड करोगे तो आपकी डिज़ाइन ज़रूर अप्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे 125 डिज़ाइंस में से बहुत सारे डिज़ाइंस मेरी अप्रूव हो चुकी है और वो वहाँ पे Shutterstock के जो पोर्टफोलियो में है वहाँ पे भी शो करेगी। तो हम देखते हैं हमारे पोर्टफोलियो में जाके यहाँ पे कौन कौन सी डिज़ाइन शो कर रही है। तो मैं जैसे ऊपर लूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये सारे डिज़ाइंस अप्रूव हो चुकी है, नौ के नौ डिज़ाइंस। और जो मैंने एक्शन की मदद से साड़ी की डिज़ाइन बनाई थी उसमें से भी ये बहुत सारे डिज़ाइंस यहाँ पे अप्रूव हो चुकी है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर आप सही से डिज़ाइंस अप्रूव बनाते हो, उसके अंदर क्वालिटी अगर अच्छी है तो वो चीज़ें आपकी Shutterstock के अंदर ज़रूर अप्रूव हो जाएगी।
और जैसा कि आप जानते हो कि मेरे तीन तीन अकाउंट हैं Shutterstock के अंदर, और हर अकाउंट से थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत इनकम आता रहता है। तो जैसे आप आप भी मतलब इनकम के लिए नहीं, बट आप अपना कॉन्फिडेंस लेवल अप करने के लिए Shutterstock को ज़रूर यूज़ कीजिए। वहाँ पे अपने डिज़ाइंस अप्रूव कीजिए। जब आपके डिज़ाइंस ग्लोबली डाउनलोड होगी तो आपके अंदर वो एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मेरा भी काम अप्रिशिएट हो रहा है। तो इसलिए आपको Shutterstock ज़रूर करना चाहिए। तो उम्मीद है आज के इस वीडियो में Shutterstock के बारे में जितने सब आपके मन में ख्याल थे, कुछ भी सवाल थे, सारे मतलब मैंने क्लियर कर दिए हो। इसके बावजूद भी कुछ आपको कमेंट करनी है तो आप नीचे मेरा कमेंट सेक्शन ओपन है। तो ठीक है, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।